हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे baby corn chilli. मार्केट में बेबी कॉर्न आसानी से मिल जाते हैं। हमने पाँच कर नमक डालकर है, इसे साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल, उसमें आधा कटोरी डाला है कॉर्नफ्लोर, आधा छोटा चम्मच डालेंगे काले मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक डालेंगे। पानी डालकर हमें यहाँ पर घोल तैयार कर लेना है। यहाँ पर ना ही ज़्यादा गाढ़ा ना ही ज़्यादा पतला घोल का हमें तैयार करना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम कॉर्नफ्लोर को मिक्स करते रहेंगे। तो यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का घोल बनकर तैयार है। अब हम बेबी कॉर्न ले लेंगे, इसमें डिप करेंगे और फ्राई करेंगे। तो एक बहुत ही क्रिस्पी बनती है ये रेसिपी। आप भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अच्छे से बेबी कॉर्न को हमें मिक्स करना है कॉर्नफ्लोर के अंदर। कढ़ाई में तेल मैंने पहले से ही गरम कर कर रख दिया है। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम है। एक एक करके हमें बेबी कॉर्न को यहाँ पर डालना है। तो तेल यहाँ पर हल्का सा गरम हो रहा है, तो मैंने पहले ट्राई करके देखा है बेबी कॉर्न को। तो एक एक करके हमें यहाँ पर बेबी कॉर्न को डाल देंगे। एक से दो मिनट यहाँ पर हो गए हैं बेबी कॉर्न को मैंने डालकर। तो इसे हमें अलट पलट करके तल लेना है। पहले स्टार्टिंग में हल्का सा चिपक जाएगा कढ़ाई को, तो धीरे से हमें निकालना है। अलट पलट करते हुए हल्का सा ब्राउन कलर होने तक हमें फ्राई करना है। इस तरह से कलर आ गया तो बेबी कॉर्न को अब हम साइड में निकाल कर रख देंगे। सारे बेबी कॉर्न को मैंने यहाँ पर तल लिया है। यहाँ पर मैंने सारे बेबी कॉर्न को तल लिया है। अब गैस के ऊपर मैंने रखा है पैन, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। बारीक टुकड़ों में कटा हुआ प्याज डाल दिया है एक। हल्का सा हमें यहाँ पे भून लेना है, प्याज का कच्चापन निकल जाए उस तरह से भूनना है हमें प्याज को। अब यहाँ पर मैंने डाला है लहसुन और अदरक के बारीक टुकड़ों में कटा हुआ डाल दिया है, उसे भी हल्के से हमें भून लेना है। अब हरी मिर्च डाला है, तीन से चार लंबे कट कर कर डाल दिया है हरी मिर्च को। इन सबको हमें हल्का सा भून लेना है। अब मैंने यहाँ पर डाला है चीनी, एक चम्मच चीनी डाल दिया है, एक चम्मच नमक, थोड़ा सा पानी डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे सोया सॉस, एक छोटा चम्मच डालेंगे सोया सॉस।
इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है कटोरे में और थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पर डाला है मैंने अभी ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर डाला है। अब जो मैंने कहा था कॉर्नफ्लोर का पानी, वो डाल देंगे। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। हल्का सा गाढ़ा होते ही मिश्रण में अब हम डालेंगे बेबी कॉर्न को, जो हमने तलकर साइड में रख दिया था बेबी कॉर्न उसे डाल देंगे। अब इसमें मैंने डाला है बारीक शिमला मिर्च कटा हुआ, स्प्रिंग ऑनियन। बस ज़्यादा कुछ सब्जी डालने की नहीं है हमें। इन सबको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर baby corn chilli बनकर तैयार है। तो अच्छे से मैंने यहाँ पर baby corn chilli को मिक्स किया है। तो यहाँ पर रेसिपी पूरी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी आज की रेसिपी प्लीज़ कमेंट के द्वारा मुझे ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।